डॉक्टर साहब, सीने में जलन, आँखों में तूफान सा क्यों है?
अच्छा क्यों, क्या हुआ?
पता नहीं डॉक्टर साहब, जहाँ जाता हूँ सीट नहीं मिलती, कुछ नहीं मिलता, लगता है जैसे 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 reservation हो रखा हो।
अच्छा कहीं तुम general या open category से तो नहीं?
हाँ डॉक्टर साहब।
एक काम करो, निकलो यहाँ से, गरीब भिखारी, निकलो यहाँ से। हट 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 हट। समझ रहे हो क्या किया मैंने यहाँ पे? जब पहली पहली बार ये quota सिस्टम india में लगाया गया था ना, तो इसका मेन ऑब्जेक्टिव था कि भारत के जो पिछड़े हुए वर्ग हैं, जिन्हें सदियों से प्रताड़ित अर्थात टॉर्चर किया गया है, उन्हें समाज में वो इज्जत दी जाए जिसके वो काबिल हैं। भैया ये डेफिनेशन है, ऐसा तो एग्जाम में लिखो पूरा नंबर मिलेगा, पूरा नंबर, इंग्लिश मीडियम हो हिंदी मीडियम हो, ऐसा लिख दो तुमको पूरा नंबर है reservation पे। लेकिन रियलिटी में ऐसा बोलोगे तो ट्रोल हो सकते हो, थप्पड़ पड़ सकता है, लिंचिंग भी हो सकती है तुम्हारी। क्या समझे? आओ सुनाए तुमको reservation की ये कहानी। Ladies and gentleman, boys and girls, children of my age, नर हो या नारी, विपदाएँ हो बड़ी बड़ी भारी भारी, हमारा ये शो Janhit mein jaari. आज हमारे टेबल पे ना एक भी प्रॉप्स नहीं है, सारे प्रॉप्स quota में चले गए, हमारे हिस्से कुछ भी नहीं आया, general category के हम। reservation जब india में आया, जब इसे यूज किया गया, तब reservation reservation नहीं, मैसेंजर ऑफ गॉड की तरह आया। You are my love charger. दिक्कत तो तब आई जब इस मैसेंजर ऑफ गॉड के इतने ज्यादा फॉलोअर बन गए कि बात बात पे आग लगने लगी, चक्का जाम होने लगा, चलो दिल्ली के आंदोलन होने लगे। तो पहले आते हैं reservation की हिस्ट्री पर, इसका इतिहास क्या है। Reservation as a tool India में काफी पुराना है, मतलब एक के एंगल से बस थोड़ा सा ही नया होगा। मुझे लगता है पहली बार reservation अकबर के दरबार में शायद लगा हो, क्योंकि इतना डाइवर्स था अकबर का दरबार। वहाँ तोडरमल भी थे, मौलवी साहब भी थे, अंग्रेज भी अकबर के दरबार में आए ही थे, बीरबल भी थे। reservation का पहला इनफॉर्मल यूज सन 1902 में कोल्हापुर में किया गया। महाराज शाहू, जिन्होंने बैकवर्ड क्लासेस के लिए reservation का प्रस्ताव रखा ताकि उन लोगों को उनका हक सही तरीके से मिले। लेकिन ये आइडिया लीगली कब एक्टिवेट किया गया? It happened in the Poona Act 1932। British government ने round table conference किया जिसमें कहा भैया कुछ सीट्स में ना सिर्फ dalit कैंडिडेट्स चुनाव लड़ेंगे और वोट भी dalit कम्युनिटी ही करेगी। गांधी जी को यह दिख गया, उन्होंने बोला આ શું કરે છે, આ તો ડિવાઈડ એન્ડ રૂલ કરવાની પોલિસી લાવે છે, નહીં ડિવાઈડ એન્ડ રૂલ મારા કન્ટ્રીમાં નથી, હું તોડી નાખીશ, ફોડી નાખીશ, ભાંગો કરી નાખીશ. किसी ने गांधी जी से कहा अहिंसा नहीं, સોરી સોરી, હું કહું છું કે હું અનશનમાં બેસીશ ને ગાલ આગે કરી દઈશ. और तब डिसाइड किया गया कि हिंदू इलेक्टोरेट में ठीक है कुछ सीट्स दलितों के लिए रिजर्व्ड होंगी, लेकिन वोट सभी करेंगे। और यह बना poona act ऑफ 1932। Reservation नाम की सनी लियोनी देश में आ चुकी थी, बस देरी थी कि इसकी फैन फॉलोइंग किस तेजी से बढ़ेगी। But the game changer was the Mandal Commission. Mandal Commission प्रस्तुत किया गया था बिंदेश्वरी प्रसाद मंडल के द्वारा, जो बिहार के सहरसा से वेल्दी यादव जमींदार थे और पार्लियामेंटेरियन भी थे, जिन्होंने रिकमेंड किया कि obc को 27 परसेंट reservation मिलना चाहिए। यह आया 1979 में। इस रिपोर्ट से पहले OBC as a concept exist ही नहीं करता था, या करता भी था तो ऐसे करता था कि मतलब अभी कान में पड़ नहीं रहा। लेकिन इस रिपोर्ट के बाद सोशियो इकोनॉमिक डेटा को यूज किया गया सो that OBC के लिए एक reservation तैयार किया जाए। डेटा मतलब कौन caste में कौन कितना अमीर है, कौन कितना डिप्राइव्ड है, कौन से गांव में है, कौन से शहर में है। अब ये जो डेटा 1979 के इस रिपोर्ट को बनाने के लिए लिया गया, ये डेटा था 1931 का। poona act 1932 में, डेटा कभी 1931 का, रिपोर्ट कब बन रही है 1979 में। मतलब बेटा तुमको बीएमडब्ल्यू बनानी है लेकिन स्पार्क प्लग लगाओ कि तुम प्रीमियर पद्मिनी का। मतलब एफबी के जमाने में orkut का प्रोफाइल बनेगा और लोगों से यह भी कहा जाएगा जरा टेस्टिमोनियल भर देना। Half of the crowd doesn't even know what testimonial means. It was in Orkut. But guess what? यहां पर 1979 में टोटल reservation quota india में हो चुका था 49%। तो बेसिकली general category हो गई द्रौपदी। फिर supreme court आए कृष्ण बनकर, जिन्होंने कहा कि यदा यदा reservation beyond 50% no reservation. कहा कि किसी भी फील्ड में reservation 50% से ऊपर नहीं जानी चाहिए, वरना कुछ वक्त में general category वाले अलग reservation के लिए आंदोलन कर रहे होंगे। ए, हम लोग को बंगला दिलाओ ना यार, कब तक हम लोग थ्री बी एच के में रहेंगे, ऐसे अमीरों की जिंदगी, कब तक पिज्जा बर्गर खाएंगे, मल्टीप्लेक्स में पिक्चर देखना पड़ता है यार हम लोग को। लाइफ एकदम मतलब अमिताभ बच्चन हो गया यार, क्या हम लोग को भी reservation दो ना। तो बेसिकली 50% पे लिमिट करवा दी supreme court ने। फिर कुछ प्रदेश आ गया है जैसे कि tamil nadu. tamil nadu ने कहा हम लोग को 50 नहीं, हम लोग को 69 चाहिए। 69। tamil nadu के गवर्नमेंट ने लॉजिक क्या दिया कि हम लोग के इधर पे obc, sc, st का पॉपुलेशन थोड़ा ज्यादा है, इसके लिए reservation भी थोड़ा ज्यादा होना चाहिए। पाल कुड़सिडवा आता अपन उदया बैठू 69 करने के बाद तो ओवरऑल reservation 69 कर तो दिया गया और general category को इफेक्ट ना हो इसलिए उनके लिए 19% सीट्स कॉलेजेस में बढ़ा दी गई। राइस के पीछे tamil nadu को देख देख के haryana भी पहुंच पड़ा। haryana बोलिया कि मारा reservation थारे reservation से कम है के तो बढ़ा दे। अब ये पॉसिबल हुआ कॉन्स्टिट्यूशन के नाइन्थ स्केड्यूल के चलते। नाइन्थ स्केड्यूल के तहत कोई भी चेंजेस बाय पार्लियामेंट कोर्ट में डायरेक्टली चैलेंज नहीं किया जा सकता। नाइन्थ स्केड्यूल नहीं मालूम? नहीं मालूम? नाइन्थ स्केड्यूल नहीं मालूम कॉन्स्टिट्यूशन का? priya prakash varrier मालूम है? big boss मालूम है? हाँ, वो वो मालूम है, वो ब्लू वेल चैलेंज मालूम है? नहीं, आइस बकेट? हाँ, तो साले गूगल पे जाके कभी ये भी पढ़ लिया करो। तो पहले इसका मैथमेटिक्स समझते हैं। सोशो इकोनॉमिक सेंसस 2011, ये लास्ट सोशो इकोनॉमिक सेंसस है, इसके बाद अब तक नहीं हुआ है। तो 2011 के हिसाब से india में नंबर ऑफ फैमिलीज है 25 करोड़, जिसमें गांव खेड़े रूरल फैमिलीज हैं वो 18 करोड़ हैं। इनमें डिप्राइव्ड फैमिली जो है, डिप्राइव्ड ऑफ खाना पीना, ठीक से नौकरी चाकरी, वो है 10 करोड़, जिसमें से 30% घरों में खेती होती है, 51% घरों में लोग दिहाड़ी यानी कि डेली वेजेस वाला काम करते हैं। डेली वेजेस मतलब जैसे पकौड़ा तलने का काम, और अगर किस्मत ज्यादा खुली हो तो घी के पकौड़े तलने का काम। reservation को हमारी सरकारों के द्वारा पॉलिटिकल टूल की तरह हमेशा से यूज किया गया है to appease certain section, certain community. मगर reservation एक्चुअली में सोशल अपलिफ्टमेंट के लिए है, उन लोगों के लिए जो डिप्राइव्ड हैं, जिनके पास वो स्टेटस नहीं है, उनको ऊपर लाने के लिए reservation है। अब डिप्राइव्ड तो एक ठाकुर या राजपूत भी हो सकता है, ब्राह्मण भी हो सकता है, सिंघानिया भी हो सकता है, अंबानी भी, अंबानी, अंबानी नहीं, अंबानी सॉरी मैं जियो के डेटा में थोड़ा सा बहक गया था। तो इसे बेसिकली सोशल अपलिफ्टमेंट के लिए कम और vote bank के लिए ज्यादा यूज किया जाता है। reservation के साथ एक प्रॉब्लम यह है कि जो प्रिविलेज्ड है या डेवलप्ड कम्युनिटी है वो भी इसका फायदा उठाना चाहती है। हाँ, डेवलप्ड आपको बताता हूं कैसे। 2015 की बात है, गुजरात में पटीदार कम्युनिटी का obc स्टेटस के लिए प्रोटेस्ट करने वाला कौन? hardik patel, जिन्होंने प्रोटेस्ट में भी और वीडियो क्लिप में भी जमके नारे लगाए थे भाई। उसके वजह से क्या हुआ, ओए कर्फ्यू लग गया ना, कितने जगह पे आग लग गई, 21 लोगों की मौत हो गई और बोलो करोड़ों का नुकसान। The fact is Patel Gujarat में सबसे फॉरवर्ड कम्युनिटी है। Approximately 35% of MLAs are from Patidar community. यहां पर सीएम पटीदार कम्युनिटी की रह चुकी हैं आनंदीबेन पटेल। लेकिन reservation कम दाम में मिले तो कोई वो क्यों ले, ये ना ले। मान गए हमें, हार्दिक सुपर और reservation ऊपर। उसी तरह साल 2016 haryana में जितने jaat थे सारे के सारे उठ खड़े हुए, बोले कि हमें obc स्टेटस चाहिए, प्रोटेस्ट कर देंगे वरना। अब haryana में प्रोटेस्ट होगा तो तोड़फोड़ लगना, आग लगना, प्रोटेस्ट मतलब ये तो उसके बिना प्रोटेस्ट कैसे, रालठ मार दूं ना हड्डी तोड़ दूं। haryana का टैलेंट ऐसा ना भाई साहब, अगर सही दिशा में जाता है तो दंगल बन जाता है, और अगर कहीं भटक जाए तो जंगल बन जाता है, वो भी दहकता हुआ। जाटों के बारे में आप फैक्ट सुन लीजिए। obc के स्टेटस की मांग करते हैं, लेकिन Jat is 30% of the population, 9 out of 12 minister Jat रहे हैं, और jaat का obc प्रोटेस्ट आज से नहीं है। 1991 में इन्होंने obc स्टेटस की मांग की, नहीं मिला। 1997 में इन्होंने फिर से मांग की, obc स्टेटस नहीं मिला। 2002 में इन्होंने फिर से मांगी, लेकिन नहीं मिला। 2014 में जब फिर से मांगा तो इनको कहा गया कि क्यों मांग रहे हो obc स्टेटस यार, तुम लोग तो फॉरवर्ड कम्युनिटी हो, अगर ऐसी तुम लोग मांगते रहोगे तो एक दिन तुम लोग हॉलीवुड पहुंच जाओगे।
बाउंसर बन के रात छोरी। मगर फिर क्या हुआ? फिर हुआ politics. फेब 2014 में इलेक्शन से ठीक पहले upa ने कहा कि इलेक्शन का मतलब reservation. upa ने जाट्स को नाइन स्टेट्स में obc स्टेटस ग्रांट कर दिया, vote bank, जिससे मार्च 2015 में supreme court ने बिल्कुल पूरी तरह से खारिज कर दिया। लेकिन शेर के मुंह में खून लग चुका था। नतीजा फिर से वही चक्का जाम, आग लगना, तोड़ फोड़, करोड़ों की प्रॉपर्टी का नुकसान। नतीजा यह कि इसका एडवांटेज ऐसी कई कम्युनिटीज ले रही हैं जो इसे Deserve नहीं करती, और जो Deserve करती हैं उन्हें यह दिखाई दिया जाता है। india में एक लाख अस्सी हजार छह सौ सत्तावन परिवार ऐसे हैं जिनके पास ना कोई अपॉर्चुनिटी है, ना तो कोई नौकरी है, ना पढ़ाई है, ना कोई कढ़ाई है जिसमें पकौड़े तले जा सकें। ये आज भी अपना पेट पालने के लिए मैला धोने का काम यानी मैनुअल स्कैवेंजिंग का काम करते हैं, जिसका मतलब साफ है कि हम reservation पॉलिसी को प्रॉपरली इंप्लीमेंट नहीं कर पाए। और तो और 45 साल हो गए, अब तक हम लोग राहुल इंप्लीमेंट नहीं कर पाए। एंड द फैक्ट इज कि जिस अंडर प्रिविलेज कम्युनिटी या स्टूडेंट्स को reservation मिल भी जाता है, उन्हें वो सोशल रिस्पेक्ट नहीं मिलता। I tell you this, National Crime Records Bureau का सोशल सेफ्टी डेटा कहता है कि 80% of total college student suicides between 2007 and 11 were committed by dalit students. कारण general category के द्वारा कंसिस्टेंटली अपमानित होना। रोहित वेमुला सुसाइड केस इस सोशल डिस्क्रिमिनेशन का एक नतीजा है। रिसर्च अबाउट इट और rather just search about it on Google, you will find it. बहुत से general category और कई रिजर्व category वालों से भी अगर आप जाके पूछेंगे ना तो वो कहते हैं कि नहीं, reservation नहीं होना चाहिए। मेरा एक फ्रेंड है, बैंक में है, वेरी टैलेंटेड, अच्छे मार्क्स से बड़े नामी गिनामी बैंक में अब वो काम करता है जो कि गुड़गांव के इलाके में है। लेकिन एक रिजर्व category का लड़का जिसे काफी कम मार्क्स मिले, जिसमें उतना टैलेंट भी नहीं है, आज उसका बॉस बना बैठा है, विच इज ट्रू. ये मैं अपने से बना के नहीं बोल रहा। उसकी तकलीफ मैं नहीं समझ सकता क्योंकि मैंने किसी सरकारी एग्जाम के लिए कभी अप्लाई किया ही नहीं। <laughs> मैं तो ये कैमरे के सामने नौटंकी करो और क्या। और तो reservation देश के एंटरटेनमेंट का स्रोत भी है। फिफ्टीज, सिक्सटीज, सेवेंटीज, एटीज reservation ने सिर्फ reservation नहीं बल्कि एंटरटेनमेंट, एंटरटेनमेंट, एंटरटेनमेंट दिया है। फिल्मों को देख लीजिए इन सालों की, गरीब पिछड़े वर्ग का लड़का बिल्कुल एकदम छोटे तबके का और अमीर general category की लड़की, अब दोनों के बीच में प्यार हो जाएगा तो open category वाले बाप को तो गुस्सा आएगा ही ना। वो तो बुला के बोलेगा, ए यू रिजर्व category कम हो यार, तुमको पता भी है मेरी बेटी एक महीने में कितना पेट्रोल जला देती है। टेंशन नहीं अंकल, मैं रिजर्व category का, मेरे को पेट्रोल पंप दिया है गवर्नमेंट ने, पूरा पेट्रोल पंप दिया। कितना पेट्रोल पंप पियोगे? थोड़ा पियोगे? No, have some, have sixty, sixty sir, मेरे आई इंसिस्ट। मेरे कई सारे ऐसे दोस्त हैं जो obc हैं, st हैं, मगर उनके पास करोड़ों की प्रॉपर्टी है, मैं अगेन कसम खा के बोल रहा हूँ, कोई बनाई हुई बात नहीं, कई जगहों पे जमीनें हैं। तो आपको नहीं लगता कि हमारे reservation सिस्टम का फ्लॉ है और general category के कई डिजर्विंग स्टूडेंट्स इसके विक्टिम बन जाते हैं? और मैं ऐसे reservation के खिलाफ हूं, डंके की चोट के ऊपर बोलूंगा, और मेरे साथ बहुत सारे लोग खड़े भी हो जाएंगे। हर caste में एक ऐसा तबका होता है जिसे reservation की जरूरत बिल्कुल नहीं होती, जिसे हम क्रीमी लेयर कहते हैं, जैसे कि प्रतीक बब्बर, जिसे लॉन्च करने के लिए reservation की जरूरत नहीं है। यह बात अलग है, अगर उसका सरनेम बब्बर नहीं होता तो वो reservation पे भी हीरो नहीं बन पाता। आज भी पता नहीं कहाँ है। Jokes apart, one option is reservation अगर आपको देना है तो फाइनेंशियल स्टेटस पर दीजिए, मतलब आपके घर में आपकी इनकम जिस हिसाब से है आपको reservation भी उस हिसाब से दिया जाएगा। फुल प्रूफ मेथड नहीं है, क्योंकि india में मात्र तीन परसेंट लोग टैक्स भरते हैं, इसलिए reservation पाने के लिए सही इनकम छुपाना बहुत आराम से हो जाता है ये, ठीक है। बट एटलीस्ट ये reservation अगर हटा देगा तो vote bank politics जो है वो आपकी बंद हो जाएगी, और इसीलिए गवर्नमेंट इस डायरेक्शन में कभी कोई कदम <laughs> नहीं उठाएगी। vote bank सिक्योर होना चाहिए। दूसरा ऑप्शन बताता हूं, किसी फैमिली में लेट्स से अगर बाप को reservation मिल गया तो अगले जनरेशन को नहीं मिलेगा, या एक भाई को मिल गया तो दूसरे भाई को नहीं मिलेगा। ऐसे और भी कई सारे ऑप्शन हो सकते हैं, मगर intent intent is an issue कि जो इसको इस्तेमाल करके इंप्लीमेंट कर रहे हैं उनका इंटेंट क्या है। अब मैं कोई ग्लोबल थिंकर नहीं बैठा हुआ, मुझे कोई फुल प्रूफ सोल्यूशन नहीं पता, लेकिन एक बात जो मैं जानता हूं कि reservation का इनहेरेंट ऑब्जेक्टिव है reservation को खत्म करना, यह होना चाहिए, लेकिन ऐसा होगा नहीं। और मैं एक बात बता दूं कि मैंने इस एंकरिंग के लिए reservation नहीं लिया, सिर्फ पैसे लिए, वो भी व्हाइट में। reservation सिस्टम को सही से इंप्लीमेंट करने के लिए और क्या सही तरीके हो सकते हैं, या आप अपने सुझाव कमेंट सेक्शन में डालिए, मेरा दिमाग मत खाइए, because I am not suggesting this, I am wanting to implement this. पंद्रह परसेंट लोग इस वीडियो को लाइक करें, बीस परसेंट शेयर करें, तीस परसेंट सब्सक्राइब करें। हमारा reservation बिल्कुल फुल प्रूफ एकदम इंप्लीमेंटेड है। बाकी जो general वाले हो ना, ओ general category, थोड़ा और मेहनत करो, एक में एक सौ पांच परसेंट लेकर आए आप, उसके बाद आप बात करें, वरना जाएं आप मिसाइल बनाएं।
Happy Fi.